एलॉन मस्ट दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं, वो कई मुद्धों पर लगातार ट्वीट भी करते रहते हैं, लेकिन ट्वीटर पर वो दोस्त भी बनाते हैं। साल 2018 में प्रने पठोले और मस्ट ने एक दूसरे से ट्वीटर पर बातचीत करनी शुरू की थी। प्रने पठोले ने तब टेसला के आटोमाटिक विंस्क्रीन वाइपर को लेकर दिक्कत के बारे में ट्वीट किया था। बारिश के समय होने वाली दिक्कत को भी उन्होंने जरिये बताया था। इसके बाद दोनों के बीच बातचीत होने लगी। दोनों एक दूसरे के ट्वीट पर रिपलाई भी करते हैं। एलन मस्ट से मिलने के बाद प्रने पठोले ने ट्वीट करके बताया कि टेक्सिस में उनके साथ शांदार मीटिंग रही। वो काफी ने आकात दोनों के बीच किस बात को लेकर थी यह अभी तक साफ नहीं है। आपको बता दे कि पठोले ने बिजनेस अनलेटिक्स में मास्टर्स अफ साइंस की डिगरी ली है। इस फोटो के ट्वीट होते ही यह वाइरल भी हो गई। लोग इस पर चर्चा करने लगे। प्रन इस समय पूरी दुनिया में लोग कन्फ्यूजड हैं। वो समझ नहीं पा रहे हैं क्या सही है क्या गलत है। क्या सच है क्या जूट है। और ये स्पच्छता हम आपको अपने इस नए शो में लेंगे। सब कुछ ब्लैक और वाइट में बताएं। इस शो में में मेरे बाल की तरह बिल्कुल सुपश्ट हो भी है।